अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात, ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से prawns fried rice. Prawns fried rice कहिए, shrimps fried rice भी कह सकते हैं या फिर jheenga fried rice कहिए। नाम <laughs> बदलने से टेस्ट ऐसे के ऐसे बढ़िया मज़ेदार ही रहेगा, चेंज नहीं होगा, इतनी गारंटी है मेरी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फ्राइड राइस बनाते हैं, वो भी prawns का। चलिए, मैंने यहाँ तकरीबन 300 ग्राम झींगे लिए हैं, आप चाहें तो 250 ग्राम भी ले सकते हैं। मैंने मीडियम से थोड़ी बड़ी साइज़ वाले लिए, आप छोटी साइज़ के भी ले सकते हैं। इसकी जो बाहर की कवरिंग थी, शेल थी, झींगे साफ़ कर लिए हैं और अंदर से जो रग होती है बीच से वो भी निकलवा ली है मैंने और इसे बहुत अच्छे से धो लिया है 2-3 पानी से और थोड़ी देर मैंने 2-5 मिनट के लिए छन्नी के ऊपर नितारने के लिए साइड पर रख दिया था। प्याले में डाल दीजिए, इसमें नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार, एक छोटा चाय का चम्मच soy sauce, चुटकी भर हल्दी, यहाँ पर डाल दीजिए 1/4 छोटा चाय का चम्मच भरकर गरम मसाले का पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। वैसे ये लेस स्पाइसी ये वाला है, अगर आपका ज़्यादा स्पाइसी वाला हो तो आप आपके हिसाब से कम डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे ढक कर फ्रिज के अंदर रखिएगा मैरिनेट करने, बाहर मत रखिएगा, फ्रिज के अंदर रखिएगा। जितना भी समय हो, 15-20 मिनट, आधा घंटा, मेरे पास आधा पौना घंटा है, मैं उसे ढक कर फ्रिज में रख देती हूँ मैरिनेट करने के लिए। या अगर आपके पास टाइम ना हो तो यहीं से आप शुरू कर सकते हैं प्रोसीजर। ये सारी सब्जियां हैं मैंने बाय द टाइम काट लिए हैं और चावल को ना मैंने बासमती चावल 2 कप लिए हैं, 2-3 पानी से धो के आधे घंटे के लिए भिगाने रख दिया था। आधा घंटे के बाद मैंने इसे पानी के अंदर ज़्यादा नमक डालकर बॉईल कर लिया है। पूरी तरीके से बॉईल करे हुए चावल हैं, चावल के अंदर कोई कणी नहीं रखी है मैंने। अब इसे बॉईल करके छान कर साइड पर मैंने रख दिया है। अब आगे यहाँ पर 2 अंडे मैं एक प्याले के अंदर फोड़ कर डाल देती हूँ। थोड़ा सा नमक, काली मिर्च डालकर इसे फेंट लीजिए। अब एक कढ़ाई के अंदर थोड़ा तेल डाल दीजिए और तेल गरम हो जाए तो हमारे जो अंडे हमने साइड पर फेंट के रखे हैं वो डाल दीजिए और इसे स्क्रैम्बल्ड एग मतलब एकदम मिक्स करते जाइए। जो स्क्रैम्बल एग कैसे बनाते हैं, बस वो स्क्रैम्बल एग बन जाए और हमारा ये जो अंडा पक जाए तो इन्हें एक प्लेट में निकाल कर इस तरीके से साइड पर रख दीजिए। वही कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा तेल डाल दीजिए अपने स्वाद अनुसार और इसे अच्छा गर्म हो जाने दीजिए। जब अच्छा गर्म हो तो इसके अंदर ये जो मैरिनेट करे हुए हमारे prawns हैं उसे डाल दीजिए और फास्ट आंच पर बार बार चलाते हुए इसे तकरीबन 2 मिनट तक फ्राई कीजिए। बस उससे ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना है। ये मेरा जो चूल्हा है ना, ये थोड़ा सा हल्का छोटा चूल्हा है, तो मैं इसे शिफ्ट कर देती हूँ बड़े वाले चूल्हे पे और वहाँ फटाफट फ्राई कर लेती हूँ, सो दैट 2 मिनट के अंदर बढ़िया से prawns पक जाएंगे। 2 मिनट में prawns तो पक जाएंगे, लेकिन अगर आप 2 मिनट से ज़्यादा पकाते हो ना, प्रॉब्लम कुछ नहीं होएगी, सिर्फ ऐसा हो जाएगा कि एकदम चूई हो जाएंगे और रबड़ी हो जाएंगे और कड़क कड़क हो जाएंगे। तो बस आपने याद रखना है 2 मिनट ही आपने इसे फास्ट आंच पर गरम तेल के अंदर फ्राई करना है।
जब फ्राई हो जाए तो इन्हें निकाल लीजिए नितार कर इस तरीके से और प्लेट में निकाल कर साइड पर रख दीजिए ऐसे। अब हम तेल यही इस्तेमाल करेंगे, चूल्हा फास्ट कर दिया और थोड़ा सा आपने लगे मेरे जैसा थोड़ा तेल और डालने जैसा तो डाल दीजिएगा, वरना वही तेल में आप काम चला सकते हैं। हाँ, अब अच्छा गर्म हो जाए तो इसमें डाल दीजिए चार छोटे चाय के चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन, दो छोटे चाय के चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक। डालकर तकरीबन एक मिनट तक फास्ट या मीडियम आंच पर फ्राई कीजिए। बीच में दरमियान में मैं दो सूखी हुई लाल मिर्ची भी डाल देती हूँ और इसे बार-बार चलाते हुए लहसुन और अदरक को फ्राई कर लीजिए। जब फ्राई हो जाए तो यहाँ पर कुछ प्याज मैंने साइड पर रखी थी बारीक काट कर, ये जो स्प्रिंग ऑनियंस की प्याज होती है ना, वाइट वाली जो प्याज, वो मैंने डाली है। अगर आपके पास स्प्रिंग ऑनियंस की प्याज सफ़ेद वाली ना हो तो आप एक मीडियम साइज़ की प्याज छुंदा यानी कि बारीक काट कर डाल सकते हैं। उसे भी डालकर फास्ट आंच पर एक मिनट तक फ्राई कीजिए। जब एक मिनट हो जाए, यहाँ पर मैं तीन टाइप की शिमला मिर्च बारीक काट कर डाल देती हूँ। तकरीबन बड़ी-बड़ी थी शिमला मिर्च तो तीनों भी मैंने आधी-आधी काटी है। थोड़ी-थोड़ी मैंने साइड पर रख दी है क्योंकि फ्रेशली ऊपर प्रेजेंटेशन के लिए डालूंगी तो मज़ेदार लगेगा ना। तो बस मैंने थोड़ी-थोड़ी सिर्फ पीसेस निकाल के रख दिए। चूल्हा आप चाहें तो फास्ट या मीडियम पर भी रख सकते हैं और इसे बार-बार चलाते हुए तकरीबन सिर्फ 10-15 सेकेंड ही आपने ये जो शिमला मिर्च है उन्हें फ्राई करना है। ज़्यादा मत फ्राई कीजिएगा, कच्ची पक्की ही रखेंगे तो बढ़िया सा क्रंच आएगा हमारी फ्राइड राइस में, तो मज़ा आएगा। जब 10 सेकेंड हो जाए तो अब हम सॉसेस डाल देते हैं। दो छोटे चाय के चम्मच रेड chili sauce डाल दीजिए, दो छोटे चाय के चम्मच soy sauce, मेरा डार्क वाला है, आपका लाइट वाला हो तो आप वो भी डाल ही सकते हैं। एक छोटा चाय का चम्मच विनेगर, विनेगर आप ज़्यादा डालना चाहें तो बेशक आप डाल सकते हैं, मैंने एक छोटा चाय का चम्मच ही डाला है। अब एक टेबलस्पून यहाँ मैं डाल देती हूँ ऑयस्टर सॉस। मेरे पास ऑयस्टर सॉस रखा है तो मैं डाल रही हूँ, आपके पास ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिएगा डालने के लिए क्योंकि है ना बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। इससे मैंने ये नोटिस किया है seafood के अंदर, स्पेशली prawns के अंदर। अब ये डालने के बाद इसे मिक्स कर लीजिए, चूल्हा मीडियम पर ही है तब से, और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। जब उबाल आ जाए तो चूल्हे को कर दीजिए सबसे पहले तो स्लो आंच और डाल दीजिए इसमें बॉईल करे हुए बासमती चावल। इसके साथ साथ साइड पर हमने जो अंडों को बनाकर स्क्रैम्बल एग रखा है वो सारा डाल दीजिए। वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए, नमक थोड़ा सा छिड़क दीजिए और जो हमने prawns फ्राई करके रखे हैं सारा डाल दीजिए। प्लेट के अंदर जो भी तेल वगैरह लगा हो वो भी सारा डाल दीजिएगा। और अब कर दीजिए चूल्हे को मीडियम आंच और इसे बार-बार चलाते हुए हल्के हाथ से जेंटली मिक्स कर लीजिए। इस कदर मिक्स कीजिएगा कि हमारे जो चावल है ये टूटे फूटे ना, हल्के हाथ से मिक्स कीजिएगा। और आप चाहें तो बीच-बीच में स्प्रिंग ऑनियंस यानी कि हरी प्याज की पत्ती डाल सकते हैं।
अच्छे से मिक्स कर लीजिए, टॉस कीजिए तीन चार मिनट तक और अच्छा मिक्स हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिएगा बंद। और ऊपर से फिर से हरी प्याज की पत्ती, स्प्रिंग ऑनियंस डालकर गर्मा गर्म इसे एक प्याले या फिर एक प्लेट में निकालें और सर्व कीजिए। अच्छा, यहाँ पर है ना, मैं एक पॉइंट शेयर करना चाहूँगी कि ये जो चावल है कभी-कभी हमसे एक कणी रह जाती है, है ना, कभी-कभी होता है। तो कुछ नहीं, यहाँ आप मिक्स कर लें तो स्लो आंच करके इसे ढककर दम पर दो तीन मिनट तक रहने दीजिए या तब तक रहने दीजिए जब तक भाप नहीं फूटेगी। बस वो भाप फूट गई और वो एक कनी आपकी चावल जो रह गई है वो हो जाएगी। अगर इन केस अगर वैसा होता है तो मैं आपको उसके लिए बता रही हूँ, नहीं तो आप अभी बस मिक्स कर लीजिए। और मैंने यहाँ कर दिया चूल्हा बंद। मुझे थोड़ी क्रंची क्रंची सब्जियाँ अच्छी लगती है तो मैं हमेशा एंड मोमेंट पर, एंड टाइम पर जब बन जाती है उसके बाद ऊपर से डालती हूँ, वो मैंने डाल दिया। दो तीन मैंने prawns भी साइड पर रख दिए थे थोड़ा प्रेजेंटेशन के लिए, तो मैं वो सब लगा देती हूँ और गर्मा गर्म सर्व करती हूँ। वैसे बस इसमें एक ही चीज़ है, आपने स्पाइस अपने स्वाद अनुसार डालना है और आप चाहें तो हरी मिर्चियाँ भी बारीक काट कर डाल सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं बढ़िया सी मज़ेदार सी हमारी prawns fried rice बन चुकी है और डिलीशियस और टेस्टी भी उतनी है माशाल्लाह। मज़ा आ जाएगा आपको बनाकर भी और खाकर भी। इसी तरीके से मैंने थोड़ी सी सी फूड्स की रेसिपीज़ यानी कि prawns और फिश की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की है। लिंक आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है, एक लाइक कर दीजिए इस वाले वीडियो को। उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।